जन्पत जालोन के कोंच में मोहला प्रताब नगर में घर के अंदर खड़ी कार और बाइक में किसी शरार्ती तत्व ने किसी ज्वलन शील पधार्त डाल कर आग लगा दी जिससे कार और बाइक पूरी तरह जल गई गारी मालिक नरेंदर पुरोहित ने बताया कि मोहले में कोई ऐसा शरार्ती तत्व का गिरो सक्रिय है जो घर के बाहर खड़े वाहनों में आग लगा रहा है अभी हाल ही मैं मोहले में 15 दिन पहले घर के बाहर खड़ी स्कॉर्पियों में आग लगा दी थी जिसका अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है उन्होंने पुलिस से अनुरोग किया है कि ऐसे वाहन जलाने वाले गिरों का तुरंट परदा फाश करे जो भी हो यह ऐसी घटनाय पूर्व से हो रही है यहां मोबिल आयल या सी आयल इसका जले हुए यूज किया प्रियोक किया गया जिसमें पांच लीटर करीब गाड़ी की ऊपर छड़क कर इसमें आग लगा दी है कौन सी गाड़ी है यह है महिंदरा क्लासिक किना नुक्सान ग जनीमत है कि टाइमली उसको घर मेर लगी समर्थेवल से बजादीगा इन इंजन इंजन थोड़ा बच गया है लेकन बॉड़ी पूरी लगवख चली गई जहें इसकी आपने पुलिस को या फायर बिगड़ों इसी की सूतना जीते है अभी चूकि रात की घटना है रात में किसी ने किसी के दुवारा उनको सूचे किया गया है ऐसा ही अरवंद दुबेजी घटना पर आये थे साथ में पुलिस बिगड़ वाले भी आये थे लेकिन महलावालाओं के सायोग से इसके आप काबू पालिया गया है जब उन्होंने क्या साथन दिया पुलिस ने आपको है किसी पर शकेम है तो मैंने ऐसे कोई साथ कि कोई हमें लग नीजरा एक किसी परा शाथ हो कि सभड़ रोटा लेकिन यह गटना फहले है zaplansaż कंग हा यह तिर बिग्रुप यह काम कर रहा है जिसे यह सभी की गारियां को जला रहा है इसके पर मैंने गारी कadoreई प्लिष और यह कहके कि शौर्ट शर्काट हो गाई है, उसको मुकडमे को पंजीकरत ही नहीं किया गया है. और इसके अलावा भी कोई आपकी गारी जली है कि नहीं? नहीं इसके अलावा इसके महले मैं इसी के साथ करली के गटना है कि दो रामकिशोर शुकला जी हैं उनके हाप पर उनके घर के अंदर गुचके एक टीबियस स्टार और एक स्कूटर जिसको जलाया गया जिसमें से स्कूटर की बचा लिया गया लेकर वो भी काफी हद तक जल गया है अचा दोनों गटना हो लेकर पुलिस का क्या कहना है पुलिस बस सूचना का सभी की रिकॉर्ड लेकर चलेगे बस यह का है कि सुबह कोई कि किसी पर शक हो सुबह मिलते हैं सुबह को जानकारी हो तो हमें बताईए कि रात की गटना है मैं स्वयम पेशा से अरिवकता हूं माननी सिविल नियाले में मैं क्रिमिनल और सिविल दोनों का मुकर्दम को मैं देखता हूं ने ग्राइन करता हूं